Electric current के Heating Effect को समझना बहुत आसान है। की को प्लग करने पर सर्किट में Electric Current फ्लो होता है। इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो पोटेंशियल डिफरेंस के कारण शुरू होता है और तब हम कहते हैं कि सर्किट में Electric Current फ्लो हो रहा है। इस रेजिस्टेंस को ओवरकम करने के लिए अब इलेक्ट्रॉन्स को कुछ वर्क करना होगा। रेजिस्टेंस पर काबू पाने के लिए किए गए वर्क को हीट एनर्जी में बदल दिया जाता है। रेजिस्टर्स हीट हो जाते हैं और हीट डिसिपेट हो जाती है। डिसिपेटेड से हमारा क्या मतलब है? इसका सीधा मतलब है कि हीट का रेजिस्टर से निकलना। ये रेजिस्टर से निकलने पर हवा में डिस्पर्स और स्कैटर हो जाती है। ये Electric Current का Heating Effect है। क्या आप ऐसे इंस्टेंसेस के बारे में सोच सकते हैं जहां हम डेली लाइफ में इसको ऑब्जर्व करते हैं? जब एक बल्ब बहुत लंबे समय तक चालू रहता है और आप अपना हाथ बल्ब के करीब ले जाते हैं तो आपको हीट का एहसास होता है। Electric irons, hair dryers, electric heaters और कई दूसरे डिवाइसेस इस कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करते हैं। सरल शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि जब इलेक्ट्रिसिटी एक रेजिस्टर के थ्रू फ्लो होती है तो उसमें से हीट डिसिपेट होती है। ये Electric Current का Heating Effect है। हीट डिसिपेट क्यों होती है? क्योंकि रेजिस्टेंस पर काबू पाने के लिए इलेक्ट्रॉन द्वारा ये वर्क किया जाता है। अब हम इस कॉन्सेप्ट के पीछे के मैथमेटिक्स को समझने के लिए तैयार हैं। क्या आपको याद है कि हमने दो पॉइंट्स के बीच इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को कैसे डिफाइन किया था? हमने इसे यूनिट चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पर ले जाने के लिए किए गए वर्क के रूप में डिफाइन किया था। Potential difference V work done over charge Q है। इस तरह हम लिख सकते हैं कि किया गया वर्क V टाइम्स Q है। और क्या आपको याद है कि पावर कैसे डिफाइन होती है? ये work done per unit time है। W के इस वैल्यू को यहां पर सब्स्टिट्यूट करने पर हमें power P VQ over T मिलती है। रुकिए, Q over T क्या है? अगर टाइम T में कंडक्टर के किसी भी क्रॉस सेक्शन में नेट चार्ज Q फ्लो होती है तो क्रॉस सेक्शन के through current I Q over T होगा। क्योंकि Q over T I है, हम पावर को V टाइम्स I लिख सकते हैं। ये डेरिवेशन थोड़ी सी लंबी है लेकिन बहुत मजेदार भी। तो सर्किट में सोर्स द्वारा सप्लाई की जाने वाली एनर्जी क्या है? ये power P times time T है और ये सेम एनर्जी है जिसे रेजिस्टर में हीट के रूप में डिसिपेट किया जाता है। तो टाइम T में प्रोड्यूस हुई हीट की मात्रा भी P टाइम्स T है। और इक्वेशन 6 से हम जानते हैं कि P V टाइम्स I है। इसे इक्वेशन 7 में सब्स्टिट्यूट करने से हमें प्रोड्यूस हुई हीट मिलेगी V times I times T। और ओम्स लॉ के अनुसार V क्या है? ये I टाइम्स R है। इक्वेशन 8 में इसे सब्स्टिट्यूट करने पर प्रोड्यूस हुई हीट H होगी I स्क्वायर्ड R T।
पावर किसके बराबर है इसका पता चलने पर हमें प्रोड्यूस हुई हीट भी मिलती है और फिर हम ओम्स लॉ यूज कर सकते हैं। ये इक्वेशन और कुछ नहीं बल्कि joules law of heating है। ये नाम जेम्स प्रेस्कॉट जूल के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने जनरेट हुई हीट और इलेक्ट्रिक करंट के बीच के रिलेशन का पता लगाया था। ये लॉ तीन बेसिक चीजों को इंप्लाई करता है। सबसे पहले ये करंट से कैसे रिलेटेड है। रेजिस्टर में प्रोड्यूस हुई हीट किसी भी दिए गए रेजिस्टेंस के करंट के स्क्वायर के सीधे प्रोपोर्शनल होती है। दूसरी, ये रेजिस्टेंस से कैसे रिलेटेड है? ये रेजिस्टेंस के सीधे प्रोपोर्शनल है। और आखिर में ये समय से कैसे रिलेटेड है? ये उस समय जिसमें रेजिस्टर के जरिए करंट फ्लो होता है उससे सीधे प्रोपोर्शनल है।